इंडियन इलेक्टिक बाइसेकल मेनुफैक्टिरर, 29Motors ने इंटेड्यूस किया है इंडिया का पहला इलेक्टिक माउंटेन बाइक, दी T9 और क्योंकि 29Motors अपने यूनिक डिजाइन के लिए जाना जाता है तो इसमें भी आपको यूनिक डिजाइन देखने को मिलेगी वो भी पारफुल परफॉर्मेंस और अमेजिंग फीचर्स एंड स्पेसिफिकेशन के साथ So hey guys, this Ajay and you're watching InfoTalk The Ocean of Knowledge 29 Motors की T9 इंडिया का पहला इलेक्टिक माउंटेन बाइक है इसे खास कर औफ रोडिंग के लिए डिजाइन किया गया है इसकी अगर एपरियेंस की बात करें तो it doesn't look like a normal AMTB क्योंकि इसकी डिजाइन में एक अलग uniqueness है जो इस इबाइक को दूसरे इबाइक से अलग बनाती है और एही company का खासियत भी है बात करें अगर इसकी बिल कॉल्टी की तो इसकी फ्रेम को बनाया गया है हाई कार्बन स्टील से जो की काफी सॉलिड है लेकिन ए थोड़ा हेबी है अट अबाउट 25 केजी इंक्लूडिंग अल दी इलेक्रोनिक एकुपमेंट्स हलकि इसकी स्टेम और हैंडल बार की मैट्रियल के लिए कंपरी ने एलोई को ही काम में लिया है इसका लबाई सी बाइक में आपको एक अर्गोनोमिकली डिजाइन एन अज़ास्टबल एड़ोपियन स्टैंडर्ड वाली सैडल देखने को मिलेगी जोकि वाइल राइडिंग आपको काफी कमपट देगी बात करें अगर इसकी इलेक्रोनिक पार्स की तो T9 को मोशन मिलता है एक 500 वाट की पावर्पूल रियर हाब मोटर से इसकी मैक्सिमम स्पीड है 40 किलोमेटर्स पार आर्र लेकिन due to restriction by RTI and also for this safety reason कमपटनी ने इसकी स्पीड 25 पे electronically लॉक कर दिया है हलकि आप अगर चाहें तो इसकी स्पीड 40 पे tune कर पाएंगे लेकिन इसके लिए कमपटनी किसी भी तरह की responsibility नहीं लेगी सो इस totally आप पर depend करता है कि आप 40 किलोमेटर पती खंटे की रफ्तार से चलाएंगे या फिर सिर्ट 25 इस totally up to you खेर बात करें अगर इसकी बैटरी की तो इस इलेक्टिक माउंटेन बाइक में आपको 38 बोल्ट और 13 एंपर आर की लिथियम आयन बैटरी देखने को मिल जाएगी जिसकी durability काफी बहतर है पर इप 800 लाइफ साइकल के साथ ये आराम से 4-5 साल तक चल जाएगी और इसकी बैटरी की एक अच्छी बात है कि ये एक detachable बैटरी है देट मेंज बैटरी को आप बाइक से रिमूब कर डैरेकली पावर सोर्च के पास ले जा पाएंगे चार्जिंग के लिए और इसकी बैटरी को फुली चार्ज होने में लगता है करे 4-5 वार्ट और आप इसी बैक के साथ आप टू 80 किरोमेटर्स तक की दूरी तैकर पाएंगे इसके लबए इसी बैक की फ्रॉंड में आपको एक कस्टम बील्ड पावर पूल LED हेडलैम देखने को मिल जाएगी जिसकी विजिबिलिटी रेंज काफी ज़्यादा है और इवेन इसकी लाइट की इंटेंसिटी एक मोटर बैक से भी ज़्यादा है बात करें अगर इसकी मेकानिकल पार्स की तो T9 शिमानों की एक 7-speed geared bicycle है जिसकी सिफ्टीन काफी responsive and quick है और इस बाइक को rough road पे चलाते बग आपको किसी भी तरह की जर्की फिल ना हो तो इसलिए इस बाइक में खासकर endurance की specially design mono suspension लगाई गई है तो यह तैह है कि इसी बाइक के साथ आपको एक smooth and quality वाली riding experience मिलेगी इसके अलबाब बात करें अगर इसकी wheels की तो इसकी overall dimension है 26 inches और इसकी rims को curve किया गया है double ball alloy से और इसमें खासकर MTB Specialized Relson की extra wide micro octave tires लगाई गई है जो कि किसी भी road condition में आपको बहतर grip देगी बहीं पर बात करें अगर इसकी braking system की तो इसी बाइक की दोनोई wheel में आपको 160 mm की dual disc brake देखने को मिल जाएगी और यहाँ पर मैं आपको बता दूँ कि इस बाइक की जितनी भी सारी electronic parts है वो IP65 से rated है मतलब आप बिना किसी वारिट के इसी बाइक को बारिस में भी चला पाएंगे इसके लबाए इसी बाइक की handle bar में आपको एक digital speedometer, thumb throttle और एक interesting और unique सा बेल देखने को मिल जाएगी और इसे company कहती है invisible bell and as for the pricing तो company ने इसी बाइक को gears, headlight, motors and battery power के हिसाफ से चार अलग-अलग model में चार different price में launch किया है और जिसकी pricing detail आप अभी अपने screen में देख सकते हैं और company ने इसी बाइक के साथ Indian Army को dedicate करते हुए 48 volt battery और 500 watt की powerful motor के साथ इसका एक army edition भी launch किया है और जिसकी कीमत है 54,999 रूपी और अगर आप Indian Army से belong करते हैं तो इस special edition खरिदने पे आपको special discount भी दी जाएगी तो अगर आप इस electric mountain bike को खरिदना चाहते हैं तो इसकी pre-booking start हो चुकी है जिसकी सारे details आपको नीचे description में मिल जाएगी तो बस यही था इंडिया का पहला electric mountain bike और इसके related information I hope your information आपको अच्छा लगा हूगा then please do hit the like button and also do share your views in the comment section So that's the wrap on this video, thanks for watching